नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। और ये सीरीज़ आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है अगर आप चाहते हैं अपना खुद का LMS सर्विस रन करना, आपकी वेबसाइट LMS बनाना। Maybe it is in WordPress, maybe it is, um, uh, it is hosted somewhere else in a shared hosting, या आप अपने LMS को रन करना चाहते हैं किसी VPS servers में। ये सारी चीज़ों को कवर करेगा। ये एंड टू एंड पूरा सीरीज़ है एंड इस सीरीज़ को हम पूरी तरह से कंप्लीट करेंगे। इसके एक प्लेलिस्ट भी बना देंगे ताकि आप इसको प्रॉपर तरीके से देख सकें। अगर इस प्लेलिस्ट को थोड़ा सा समय निकाल कर आप पूरा देखेंगे तो आपको ये कंसेप्ट समझ आ जाएगा कि कैसे आपको अपना खुद का LMS सर्विस बनाना चाहिए। और अगर आपको लगता है कि आपको हमारी सर्विस लेनी चाहिए तो आप हमारी सर्विस भी ले सकते हो। And we are providing specifically hosting for LMS service. ठीक है, क्यों? Because we have already run into, uh, multiple issues when we have launched our website or a LMS, uh, service into a different, uh, uh, companies and different apps. तो उसके कई सारे, um, positive and negative things थे जो ultimately we have, we have tested so many servers now. और अभी हमारा जो, um, uh, जो खुद का LMS है एंड कुछ क्लाइंट्स के LMS है, they are running on our servers and we are getting a very good response. ठीक है, तो ये पूरे सीरीज को आप देखना, पूरे सीरीज में स्टेप बाय स्टेप मैं सेग्रीगेट करूंगा कि क्या चीज़ क्या होगी, कैसे, कैसे आपको डेवलप करना है, कैसे नहीं, कैसे नहीं करना चाहिए और क्या-क्या चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए। तो ये पहला सेशन है। तो इसमें मैं सबसे पहले आप लोगों को बात करने वाला हूँ कि यहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें LMS के मेन पिलर्स हैं। तो I have taken, uh, some, uh, notes and from the notes I can tell you that what are the things are very very important when you are building a LMS. सबसे पहले, uh, जब भी आप LMS, uh, या अपना खुद का लर्निंग मैनेजमेंट वेबसाइट बना रहे हो, uh, कोर्स सेलिंग वेबसाइट बना रहे हो, तो ऐसे केस में सबसे पहले आपके पास एक अच्छी, uh, होस्टिंग होनी चाहिए। अब होस्टिंग, uh, या तो आप शेयर्ड होस्टिंग लो या तो आप VPS होस्टिंग लो, ये आपकी चॉइस है। जब आप शेयर्ड होस्टिंग में जाओगे it is bit economical and अगर आप VPS होस्टिंग में जाओगे थोड़ा सा आपका बजट बढ़ता है। ठीक है, अगर आप हमसे लेते हैं तो we have a proper, uh, uh, shared server which is specifically optimized for, um, LMS hosting, जो कि LearningManagementSystem का होता है। और अगर आप चाहते हो कि नहीं हमें जो है अपना खुद का, uh, VPS चाहिए, वो भी हम प्रॉपरली डेवलप करके देते हैं, जिसका कंट्रोल पैनल, जिसका बैकअप, हर चीज़ जो है हम एनेबल करके देते हैं। तो इसका मतलब that is the first thing is you should be requiring a very very good hosting service. ठीक है, नेक्स्ट, जब आपके पास होस्टिंग सर्विस आ जाता है then you require a डेवलपमेंट एरिया जहाँ पे आपका पूरा LMS बनेगा। तो वो हम यूज़ करते हैं वर्डप्रेस। वर्डप्रेस एक ऐसा कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है जो जिसमें आप बहुत आसानी से बढ़िया तरीके की वेबसाइट आप बना सकते हो विथ वेरी गुड फंक्शनैलिटीज़, ठीक है। अब LMS बनाने के लिए कई ऐसे प्लगइन्स होते हैं, बहुत सारे प्लगइन्स हैं जिसपे आप अपने वेबसाइट बना सकते हो। हम जो यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं ट्यूटर LMS, जो अभी आपको स्क्रीन में दिख रहा होगा, and it is a premium plugin और ये आपको मार्केट में बहुत ही महंगा मिलेगा। लेकिन अगर आप हमसे इस चीज़ को इंस्टॉल कराएंगे, वी आर रीसेलर्स, सो ऐसे केस में you will able to get very good discount. Maybe हमारे कुछ पैकेजेस हैं जिसमें ऑलरेडी आप लोगे तो ये आपको ऑल इन वन फ्री मिलता है, जिसमें आप उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो एक तो तरीका ये है कि हम आपको पूरा स्टैक बना के दे दें, पूरी सर्विस बना के दे दें। दूसरा तरीका ये है कि नहीं, आपको पूरी सर्विस नहीं बनवानी, आप, आप क्या कर सकते हो, आप मतलब हमसे चीज़ें रिसोर्सेस ले लो and then you develop your website, है ना। तो first thing is you require a hosting, the second thing is you require a plugin which is called Tutor LMS, the third thing is you also require a license of that. उसके बाद, uh, उसके बाद आता है the fifth service which is the running and maintenance of your website. The running and maintenance में सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है बैकअप। तो हम क्या करते हैं, we always configure a cloud backup जो कि ऑटोमेटिक होता है, क्योंकि मैनुअल चीज़ों में uh, कई बार आप बिजी हैं, आपको कैसे बैकअप लेना है आपको ये नहीं पता, तो we we take a we take a automatic backup जो आपके साइट का हम एनेबल कर देते हैं, जिससे आपको कोई भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर आप चाहते हो कि डेली बैकअप होना तो डेली बैकअप होगा, अगर आप चाहते हो वीकली बैकअप होना तो वीकली बैकअप होगा, अगर आप चाहते हो मंथली तो मंथली होगा। तो वी प्रेफर कि वीकली एटलीस्ट आप एनेबल करके रखिए। और अगर आपकी वेबसाइट बहुत ही ज़्यादा जैसे LMS में है, there could be a possibility कि आज दो स्टूडेंट ने आपके कोर्स परचेज किया, फिर ऐसी भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि पांच स्टूडेंट ने कल किया, है ना, दस स्टूडेंट ने परसों किया। तो we always prefer for LMS क्योंकि वो डेली ट्रांजैक्शनल वेबसाइट है, तो ऐसे केस में हम ऑलवेज वी प्रेफर कि आप आ, उसको डेली बैकअप लीजिए, ठीक है। The next point is which is important कि payment gateway. Now payment gateway हम फ्री इंटीग्रेशन करके देते हैं ताकि आप अपने साइट से पेमेंट ले सकें। तो उसके कई सारे ऑप्शंस हैं, जब आप हमारे साथ कोऑर्डिनेट करेंगे you will able to see. इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि कौन कौन सी चीज़ें अगर आपको अपने कोर्स वेबसाइट बनाना है जो आपको चाहिए होता है, ठीक है। आप साथ साथ नोट्स लेकर लिखें, नोट्स लिख कर रखें तो जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा, क्योंकि जब भी हम डेवलप करते हैं तो हमें लगता है कि चीज़ें जो है हमें याद रहेंगी, लेकिन ऑलवेज प्रिपेयरिंग अ नोट्स जैसे मैंने बना रखा है that is going to help you a lot, ठीक है।
तो these are a few things which are very very important before you start and jump into the and the last and very very important option is कि आपके कोर्सेज आपके रेडी होने चाहिए। कोर्सेज कई तरह के होते हैं। कोर्सेज आपके टेक्स्ट बेस हो सकता है, पीडीएफ बेस हो सकता है, ऑडियो कोर्स हो सकता है, वीडियो कोर्स हो सकता है। Now when I am talking about the video course, तो video content delivery is very very important. Nowadays people what they are doing is they are integrating the YouTube videos. अब यहाँ पे क्या होता है कि आप जब यूट्यूब वीडियोस को इंटीग्रेट करते हो तो वहाँ पे शेयरिंग एनेबल हो जाता है, लेकिन हमने कुछ यहाँ पे स्पेशल सेटिंग किया हुआ है जिससे यूट्यूब वीडियो पे आप लिंक भी करोगे and nobody will able to share it और कॉपी इट, है ना। तो वो चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे होता है। तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डेवलप कर सकते हैं। एंड uh, तो इस पूरे सेशन को कैसे आगे बढ़ना है अब हम नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं and then I will tell you how to do it, ठीक है। सो चलिए आगे बढ़ते हैं।